रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन अभी तक कोई सफलता नहीं मिली है। कई सारी दुश्वारियां हैं, जिसमें कि एक तो तेज बहाव है, दूसरा गहराई ज़्यादा है और कटाव की वजह से पानी गंदला है। गोताखोर हैं, इन्होंने डाई लगाया था, बारह लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं, लेकिन देखिए ये थोड़े भावुक हो रहे हैं और परेशान हाल है। किस तरीके से समस्या आ गई नीचे?
खूटा था, फंस गए, एक जगह छुड़ाए, दूसरा में फंस गए, तीसरा, किसी तरह से जान बचा के ऊपर आए। नहीं।
तो देखिए थोड़े भावुक हो रहे हैं, खुद ये फंस गए थे, जान बचाने को लेकर डाई लगाई, नीचे पे ड्राइव लगाई थी और गोताखोर हैं ये, लेकिन नीचे कई जगह पे खूंटा है या फिर जब जल स्तर नीचे रहता होगा तो फिर लोग झोपड़ियाँ भी डालते हैं, इस बात को लेकर उसमें फंसे थे और बड़ी मुश्किल स्थिति से फिर ये निकल पाए हैं। चार एसडीआरएफ की टीम है, एनडीआरएफ की टीम है, तमाम सारे जो जवान हैं वो यहाँ पे बिल्कुल रिस्क लेकर भी राहत बचाव में लगे हैं, लेकिन सफलता अभी तक नहीं मिली है। कुछ और जवान हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरीके से मुश्किल स्थिति आ रही है। क्या मुश्किल स्थिति आ रही है नीचे?
यहाँ मुश्किल स्थिति यह है कि यहाँ तेज़ बहुत ज़्यादा धार है, समझे, और धार के कारण हम डाइविंग जो अंदर गया और नीचे एक पेड़ था उसी में फंस गया, जो अभी देखे बेचारा रो रहा है, मरते मरते बचाया। हम डाइविंग मतलब हम पानी में छलांग मार के दो जवान उसके बाद निकाले हैं और बहुत ही स्थिति खराब है। और यहाँ से वहाँ तक हम लोग सौ दो सौ मीटर तक अंदर सर्चिंग हुआ, बॉडी का कोई पता नहीं है। अब करंट बहुत ही ज़्यादा है जिसकी वजह से बॉडी का कोई लोकेशन मिल नहीं रहा है और ड्राइवर डाइविंग करने लायक नहीं है। बिहार का सबसे नंबर वन ड्राइवर है ये हिमांशु कुमार यादव, कहीं भी पता कर लीजिएगा। और ये जब अंदर में फंस गए, इनको निकलना मुश्किल हो गया। करंट ज़्यादा है, करंट में हम लोग डाइविंग नहीं कर पाते हैं। करंट के कारण हम लोग अंदर गाछ में फंस गया, जिसके कारण ड्राइवर और मेरा वेट वेट सब फंस गया था। किसी तरह इसको निकाला गया और हम लोग पानी में खुद छलांग मार के निकाले हैं। और मेरे साथ डीएसपी साहब खुद रोप खींचे हैं, डीएसपी साहब भी बोट पे मौजूद थे।
तो ये कुछ वस्तु स्थिति है। हिमांशु कुमार बेहतरीन गोताखोर में शुमार है, लेकिन जब अंदर फंस गए थे तो इनकी जान भी संसद में आ गई थी और परेशान हाल, हालांकि किसी तरीके से इनकी जान बची। और अभी भी यहाँ पे जो एसडीआरएफ एनडीआरएफ की टीम है वो लगातार कोशिश कर रही है कि कुछ सफलता हासिल हो, लेकिन एक तो बहाव इतना तेज़ है, नदी की धार इतनी तेज़ है कि बोट अंदर किसी स्थान विशेष पर रुकना मुश्किल, गोता लगाना मुश्किल, कटाव की वजह से पानी गंदला है और इसके अलावा गहराई भी ज़्यादा है। तो कई दुश्वारियां हैं, विषम परिस्थिति बावजूद इसके बचाव राहत कार्य जो है वो चल रहा है। दोनों छोर पर लोग जो हैं वो यहाँ पे इकट्ठे हैं और एक तरीके से नज़र अगर आप डालें तो ये जो बागमती नदी है, जिस तरीके का इसका रूप है यहाँ पे, और आज जिस तरीके से जो घटना हुई उसको लेकर दोनों किनारे के जो गांव हैं वहाँ मातम पसरा है, लोग मरमाहत हैं और कई अपने अजीज को लोगों ने खो दिया है। मुजफ्फरपुर के गाय घाट स्थित भरगांवा से मधुरपट्टी जा रहे और यही जो बागमती नदी है, नाव दुर्घटना हुई जिसमें एक दर्जन लोग छह बच्चे भी प्रशासन के अनुसार लापता हैं और इसको लेकर राहत बचाव चल रहा है। लेकिन सबसे जो त्रासदी है वो देखिए, इस जो रस्सी है, इस रस्सी के सहारे लोगों की ज़िंदगी यहाँ पे टिकी होती है। और ये रस्सी इस वजह से है कि चूँकि धार इतनी ज़्यादा है और इसमें गहराई इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पे पतवार जो है वो काम नहीं करेगा, चूँकि गहराई बहुत ज़्यादा है। लिहाजा उपाय के तौर पे एक छोर से दूसरे छोर लोहे की ये तार है और इस तार को पकड़कर ही एक पार से दूसरे पार जो है नाव का वो घाट पार लगता है और ऐसे में लोगों की जान जोखिम में होती है। लेकिन मधुरपट्टी से दूसरी ओर और दूसरी ओर से मधुरपट्टी भटगामा, दोनों ओर का जो जीवन चर्या है वो इसी नाव के सहारे टिकी है। और मधुरपट्टी से लोग जो स्कूल जाते हैं बच्चे, वो इसी नाव के सहारे जाते हैं, चाहे हाट बाज़ार हो या फिर दूसरा कोई रोज़मर्रा का काम। और दिन रात इसी तरीके से नाव पर ही आवागमन। पुल न होने की वजह से लोगों में रोष है। और देखिए किस तरीके से इस रस्सी के सहारे लोगों की ज़िंदगी टिकी हुई है। और इसी में अगर कोई चूक हो तो फिर दुर्घटना होती है, चूँकि बहाव बहुत ज़्यादा है, गहराई भी बहुत ज़्यादा है, पतवार यहाँ काम नहीं करता, इसलिए इस डोर के सहारे नाव को एक घाट से दूसरे घाट ले जाया जाता है। और यही यहाँ की त्रासदी भी है और लोग इसी हालत में जीने को और आवागमन को करने को भी मजबूर हैं। कैमरामैन अभिषेक के साथ रजनीश, जी मीडिया, गायघाट, मुजफ्फरपुर।